हेलो बच्चों, आप सबका आपके अपने चैनल Govindmathlectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा 6 और 7 अंग्रेजी विषय की वर्कबुक 2023-24 के formative assessment number 13 को सॉल्व करना सीखेंगे। बच्चों, worksheet नंबर 1 से लेकर 90 तक सभी को मैंने बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिया है। उनकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है या फिर चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आप उन सभी क्लासेस को भी आराम से देख सकते हैं। देखो, पहला प्रश्न है tick the odd one out, यानी इन चारों में से जो अलग है, ठीक है, ओड का मतलब क्या होता है, अलग। इन चारों में से जो शब्द अलग है उसको आपको टिक का निशान करना है। पहला है वॉलीबॉल, दूसरा है क्रिकेट, तीसरा है फुटबॉल। ये देखो तीनों खेल के नाम है। चौथा क्या है, डांस। ये आपस में इन तीनों से अलग है। दूसरा प्रश्न है tick the correct answer for the following sentence. The person who designs the home is called. वह व्यक्ति जो घर की डिजाइन बनाता है, वह व्यक्ति जो घर की डिजाइन यानी नक्शा बनाता है उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं बच्चों आर्किटेक्चर। क्या कहते हैं, उसे कहते हैं बच्चों आर्किटेक्चर, जो कि घर का नक्शा बनाने का काम करता है। इलेक्ट्रिशियन का मतलब क्या होता है, बिजली का काम करने वाला जो व्यक्ति होता है उसको कहते हैं इलेक्ट्रिशियन। मैसून का मतलब क्या होता है, मिस्त्री। क्या होता है, मिस्त्री, जो घर को ईंट और चूने से बनाने का काम करता है। और बिल्डर क्या होते हैं, जो बड़े-बड़े घर बनाने के ठेके लेते हैं उन्हें कहते हैं बिल्डर। और आर्किटेक्चर जो घर का नक्शा बनाने का काम करते हैं। तीसरा देखो, टिक द करेक्ट सेंटेंस, इनमें से सही वाक्य कौन सा है वो बताना है। तो इन चारों में से जो सही वाक्य है वो है चौथा वाक्य, how did you hurt yourself. उसने अपने आप को किस तरह नुकसान पहुंचाया या चोट पहुंचाई। हर्ट का मतलब क्या होता है, हर्ट का मतलब होता है चोट या नुकसान। उसने अपने आप को चोट या नुकसान कैसे पहुंचाई, ये वाक्य सही है, बाकी तीनों वाक्य गलत है। चौथा, what is happening in the given image, इस चित्र में क्या दिखाई दे रहा है। तो इस चित्र के अंदर एक औरत है, वो अपने बच्चों को डांट रही है क्योंकि उसने पूरे घर के अंदर खिलौने ही खिलौने फैला रखे हैं। तो जो ऑप्शन नंबर 4 है, the mother is scolding the boy, scolding का मतलब होता है डांटना। क्या होता है, डांटना। कि चित्र के अंदर जो माँ है वो अपने बच्चे को, लड़के को डांट रही है। अगला देखो question number 5, I like the book खाली जगह हैज डायग्राम्स और पिक्चर्स। मैं उस किताब को पसंद करता हूं जिसके अंदर बहुत सारे डायग्राम्स और चित्र होते हैं। तो किसके लिए क्या आएगा, which. I like the book which has diagram और पिक्चर्स। मैं उस किताब को पसंद करता हूं जिसके अंदर क्या होते हैं, डायग्राम्स और पिक्चर्स होते हैं। तो यहाँ पर क्या आएगा, विच। विच का मतलब क्या होता है, जिसमें। क्या होता है, जिसमें। वेयर का मतलब क्या होता है, कहाँ।
व्हाट का क्या और व्हेन का कब। आगे question number six, there is खाली जगह a bunch of bananas in the kitchen but it is covered by खाली जगह आर्मी ऑफ आंट्स। तो देखो यहाँ पर क्या आएगा, ए, ए बंच, ठीक है, और यहाँ पर क्या आएगा, एन आर्मी, क्या आएगा, एन आर्मी, क्योंकि यहाँ पर देखो उच्चारण ध्वनि क्या है, बंच मतलब ब। जब उच्चारण ध्वनि हिंदी के व्यंजन की निकलती है तो हम क्या निकाल लगाते हैं, ए, और जब उच्चारण ध्वनि हिंदी के किसकी निकलती है, स्वर की, तो हम क्या लगाते हैं, एन। तो यहाँ पर आ जाएगा ए बंच और यहाँ पर आ जाएगा एन आर्मी। तो इसका उत्तर होगा ए एन, यानी पहली खाली जगह में ए और दूसरी में एन। आगे सातवां, मोहन खाली जगह रीडिंग अ बुक, मोहन खाली जगह a book when Sohan entered the room. जब सोहन ने कमरे के अंदर प्रवेश किया तब मोहन क्या कर रहा था, किताब पढ़ रहा था। तो यहाँ पर देखो वर्ब की सेकंड फॉर्म दी हुई है कि जब सोहन ने कमरे में प्रवेश किया तब मोहन किताब पढ़ रहा था, ठीक है। तो पढ़ रहा था मतलब भूतकाल की बात हो रही है, और भूतकाल की जो सहायक क्रिया है वो क्या होती है, वॉज वर या हैज या है, वॉज वर या हेड। तो यहाँ पर क्या आएगा, was reading. Mohan was reading a book, Mohan किताब पढ़ रहा था। व्हेन जब सोहन इंटर्ड द रूम, जब सोहन ने कमरे के अंदर प्रवेश किया, ठीक है। तो यहाँ पर दिया हुआ है पास्ट सिंपल टेंस दूसरे वाक्य में, तो पहले वाक्य में कौन सा आएगा, पास्ट कंटिन्यूअस। कौन सा आएगा, पास्ट कंटिन्यूअस, कि जब मोहन किताब पढ़ रहा था उस समय सोहन ने कमरे में प्रवेश किया। आगे आठवां प्रश्न, Rajasthan is the largest state of India. Rajasthan Bharat का सबसे बड़ा राज्य है। तो यहाँ पर लार्जेस्ट यानी सबसे बड़ा, सबसे बड़ा क्या है, सबसे बड़ा शब्द है वो ये है विशेषण, जो कि राजस्थान की क्या बता रहा है, विशेषता बता रहा है। आगे देखो, read the poem given below and answer the questions. नीचे दिए गए इस पोएम को आपको पढ़ना है और फिर प्रश्नों के जवाब देने हैं। I saw a snake and run away, मैंने एक सांप को देखा और मैं वहां से भाग गया। सम स्नैक्स आर डेंजरस, कुछ सांप बहुत ही खतरनाक होते हैं, नुकसानदायक होते हैं। दे सेड, उसने कहा। But mother says that kind is good, लेकिन मदर ने, माँ ने कहा कि दयालुपन होना बहुत ही जरूरी है। And eats up insects for his food, और वे अपने भोजन के लिए कीड़े मकोड़ों को खाते हैं। इंसेक्ट का मतलब क्या होता है, इंसेक्ट्स का मतलब होता है कीड़े मकोड़े। क्या होता है, कीड़े मकोड़े।
इंसेक्ट्स का मतलब होता है कीड़े मकोड़े। कि जो सांप है वो कैसे होते हैं? वैसे तो दयालु होते हैं और वो खाने के रूप में कीड़े मकोड़ों को खाते हैं। It is just a harmless garden snake, यह एक बिना नुकसान वाले, ठीक है, सांपों का क्या है, एक बगीचा है। ठीक है, अब देखो प्रश्न क्या है, Which line says that the child is afraid of snakes, यानी इनमें से ऐसी कौन सी लाइन बता रही है कि बच्चा सांप के डर से भाग गया, भाग गया था। तो कौन सी लाइन है? I saw a snake and ran away, मैंने सांप को देखा और मैं वहाँ से भाग गया। तो इस लाइन से पता चल रहा है कि बच्चा सांप से डरता है, इस वजह से वो सांप को देखकर भाग गया। दसवां, Find and select the synonyms of safe from the poem. Synonym का मतलब क्या होता है? पर्यायवाची। क्या होता है? पर्यायवाची। सेफ का मतलब कैसा होता है? सेफ का मतलब होता है सुरक्षित। तो इसका पर्यायवाची, इसका पर्यायवाची है हार्मलेस। हार्मलेस का मतलब है बिना नुकसानदायक, कोई भी नुकसान देने वाला नहीं, जो कुछ भी नुकसान नहीं देता, तो उसे हम क्या मान सकते हैं? सुरक्षित मान सकते हैं। तो सेफ का मतलब भी होता है सुरक्षित और हार्मलेस का मतलब भी होता है नुकसान न देने वाला, मतलब वही सुरक्षित। ठीक है, तो इस तरह बच्चों हमने फॉर्मेटिव असेसमेंट नंबर 13 के सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो बच्चों लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।